Hello students, welcome to my YouTube channel Niconomics. आज का जो टॉपिक हम करने वाले हैं वो टॉपिक हमारा है methods of calculating GDP, right. इससे प्रीवियस दो लेक्चर्स में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से हमारे पास तीन मेथड्स होते हैं, उन तीनों मेथड्स के बीच का रिलेशनशिप क्या है, और हमने ये पढ़ा था कि इंडिया का जो नेशनल इनकम अकाउंटिंग है, इंडिया का जीडीपी कैलकुलेशन, उसकी हिस्ट्री है। तो यहाँ पे जस्ट मैंने एक आपको <clears throat> picture show करी है जो कि 2017-18 के कुछ डेटा को रिप्रेजेंट कर रही है कि हमारे नॉर्थ में कितने स्टेट्स हैं, क्या पॉपुलेशन है, वहाँ से कितना जीडीपी कंट्रीब्यूशन आया, वेस्ट में कौन कौन से स्टेट्स हैं, उनसे कितना कंट्रीब्यूशन है, सेंट्रल में। तो जीडीपी मैंने आपको बताया था ना, ये विद इन this map, जो ये हमारा मैप है, इस मैप में जितना भी हम लोग अर्निंग करते हैं, जितना भी हम लोग इस मैप के अंदर अर्निंग करते हैं, ठीक है, वो सारा हमारा क्या होता है, जीडीपी। साथ में मैंने एक बात बताया था, इस मैप के अलावा जो कुछ वाटर बॉडीज का पोर्शन है, वो वाटर बॉडीज का पोर्शन भी हमारे पास में होता है, 200 नॉटिकल माइल्स, वो भी हमारे जीडीपी का कंट्रीब्यूशन करता है, ठीक है। तो आज बात करते हैं कि ये मेथड जो है वो कैसे काम करते हैं, ठीक है। तीन मेथड से स्टूडेंट हमारे पास, value added method, income method, expenditure method. तो what we will do today is one by one तीनों मेथड्स को समझेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं स्टूडेंट्स अपने वैल्यू एडेड मेथड की। देखो, वैल्यू एडेड मेथड को आप प्रोडक्शन मेथड और आउटपुट मेथड भी कहते हो। पहले आप समझो कि ये वैल्यू एडेड मेथड का मतलब क्या है। मैंने आपको उससे प्रीवियस जो सबसे फर्स्ट लेक्चर दिया था जीडीपी कैलकुलेशन का, उसमें मैंने बताया था वैल्यू एडिशन का मतलब क्या है। वैल्यू एडिशन का मतलब है आप कोई मटेरियल परचेज करके लेके आते हो, फिर आप उस मटेरियल में अपनी जो भी आपके पास स्किल्स, मशीनरी, लेबर होता है, उसकी हेल्प से उसकी वैल्यू को क्या करते हो आप, ऐड करते हो। फॉर एग्जांपल, ये कपड़ा कोई एक मैन्युफैक्चरर लेके आया, राइट, किसी भी मिल से लेके आया होगा, वहां से वो एक कपड़ा लेके आया, फिर उसने क्या किया, अपने जो भी टेलर है उसको बिठाया और उसको बोला इसको अलग अलग शेप में क्या कर, इसको अलग अलग शेप साइज के हिसाब से काट और स्टिच करके एक टी शर्ट बना। तो मिल से कपड़ा लिया गया, ठीक, तो मिल वाले ने भी कहीं से कहीं से कलेक्ट किया होगा। उसके बाद ये फर्दर प्रोसेसिंग के लिए कहाँ गया, ये फर्दर प्रोसेसिंग के लिए एक मैन्युफैक्चरर के पास गया जो कि गारमेंट मैन्युफैक्चर करता है। फिर उसके बाद ये कहाँ गया, मार्केट में, शॉप्स पे, एंड then हम परचेज कर पाए। So this is what value addition is, कि अगर आपको कोई चीज़ प्रोड्यूस करनी है, in order to produce a thing what you need, you need certain raw materials. So आप वो रॉ मटेरियल्स परचेज करते हैं, फिर अपनी स्किल्स को यूज करके उस मटेरियल को एक फिनिश गुड में कन्वर्ट करते हैं, राइट। तो वैल्यू एडिशन का मतलब क्या है? वैल्यू एडिशन का मतलब ही ये है, देखते हैं डेफिनेशन क्या है हमारे पास। It refers to the amount by which the value of a good or service Is increase at each stage of its production. मतलब जैसे सबसे पहले मिल वाले ने भी किसी तरीके से कलेक्ट किया होगा, तो वहां से उसने किस तरीके से इस कपड़े को बनाया, राइट, अलग अलग तरह से फैब्रिक्स इकट्ठे किए, फिर उस कपड़े को बनाया, फिर उस कपड़े को बनाने के बाद उस कपड़े को बेचा किसको, मैन्युफैक्चरर को। तो वही हम कह रहे हैं कि अमाउंट, कितना कितना अमाउंट ऐड किया जाता है उसके अलग अलग स्टेज ऑफ प्रोडक्शन में, ठीक है। Exclusive of its initial cost, ये तो आपको याद रखना ही है, क्योंकि अगर मैंने इस टी शर्ट को बनाने के लिए 200 रुपये का कपड़ा परचेज किया और आज मार्केट में मैं इसको 500 का बेच रहा हूँ, तो मैंने स्टूडेंट्स कितना कंट्रीब्यूट किया, मैंने तो सिर्फ 300 कंट्रीब्यूट किया, इजंट it? क्योंकि पिछला जो 200 है वो तो मैंने खुद ही परचेज किया था, वो तो किसी और का वैल्यू एडिशन था, राइट, ठीक है। So in other words it is the difference between the price of the product, मतलब प्रोडक्ट का प्राइस कितना है, in our case it's ₹500 for a T shirt, और service and the cost of producing it. तो 500 रुपये मैंने क्या कहा आपसे, 500 रुपये मैंने कहा है कि भाई मैं प्राइस दे रहा हूँ और उसको प्रोड्यूस करने के लिए 200 रुपये का क्या किया था मैंने, 200 रुपये का मटेरियल मैंने परचेज किया था। तो मैंने कितना एडिशन किया उसके अंदर, मैंने सिर्फ एडिशन किया 300 का, ठीक है। अब एक बार देखते हैं, देखो यहाँ पे हमने एक फर्नीचर का एग्जाम्पल लिया है। हम सब अपने घर में फर्नीचर्स यूज करते हैं। ऐसा तो नहीं है ना कि जो फर्नीचर हम यूज करते हैं वो ऐसे ही कहीं से प्रकट होके आ जाता है। सतयुग तो चल नहीं रहा कि यहाँ पे कोई भगवान आएंगे उसको प्रकट कर देंगे, यहाँ तो पूरी प्रोसेसिंग होगी जी, तब जाके वो फर्नीचर हमारे घर में आएगा जिसे हम यूज कर सकते हैं। तो प्रोसेसिंग कैसे शुरू होती होगी? स्टेज 1, कोई एक वुड कटर होता होगा जो बड़े बड़े पेड़ों को, अलग अलग टहनियों को अलग अलग पार्ट में क्या करता होगा, काटता होगा, कलेक्ट करके लेके आता होगा, ठीक है। उसके बाद वो इस पर्टिकुलर पूरे के पूरे जो कटिंग करके लेके आता है उसे कहाँ बेचता होगा, उसे बेचता होगा सेकंड स्टेज में। सेकंड स्टेज कौन सी कंपनीज होती हैं? ये वो कंपनीज होती हैं जो जितना भी ये वुड आपने कलेक्ट किया होता है इस वुड कटर ने, इससे ये वुड परचेज करती हैं, उसको ट्रिम करती हैं, उसको एक प्रॉपर शेप साइज में कन्वर्ट करती हैं, फिनिशिंग करती हैं, ताकि उससे फर्दर कुछ प्रोड्यूस किया जा सके। तो यहाँ से वुड कलेक्ट किया गया, फिर उस वुड को प्रॉपर शेप्स में डिफाइन किया गया, कंप्रेस किया गया, ठीक है। एंड then उसके बाद क्या होता है, उसके बाद हमारे पास आती है स्टेज थर्ड, जहां पे जो वुड हमने यहाँ से परचेज किया उसे किस में कन्वर्ट कर दिया, एक पर्टिकुलर फर्नीचर के अंदर, ठीक है। तो ये डाइनिंग टेबल के अंदर कन्वर्ट हो गया। So that is value addition, के पहले यहाँ से वुड की वैल्यू को ऐड किया गया, उसको प्रॉपर शेप्स में लाया गया, फिर यहाँ से इसने उस वैल्यू को ऐड करके एक क्या बना दिया, उसने एक पर्टिकुलर डाइनिंग टेबल बना दिया। So this is the idea of value added method, ठीक है। आगे देखते हैं, देखो हमने लिखा है यहाँ पे, let us assume a wood cutter chops wood from forest and sell it to a lumber company. Lumber company कौन सी होती है? ये वो कंपनीज होती है जो ट्रीज को जो भी ट्रीज काट के लाए जाते हैं उनको कन्वर्ट करती है और एक वुड बनाती है। आप जानते हो ना भाई, जो हम फर्नीचर घर पे यूज कर रहे हैं, ट्रीज से वैसा वुड नहीं मिलता, हमें उसको क्या करना पड़ता है, हमें उसके अंदर अमेंडमेंट्स करनी पड़ती है, चेंजेस करने पड़ते हैं। तो लिम्बर कंपनी वो करती है। तो ये वुड कटर ने कहा कि मैं 10 ब्लॉक्स काट के लाया हूं और उसके मैं 1000 रुपए चार्ज करूंगा। ठीक है, हम ये मान लेते हैं कि भाई उसको गवर्नमेंट से परमिशन थी कि भाई तू अपना वुड काट और बेच, ठीक है। मटेरियल उसका कुछ लगा नहीं, बस उसके पास जो उसकी एक्स है वो अपनी एक्स को लेकर के, कुल्हाड़ी को लेकर के जाता है, तोड़ के काट के लेके आता है, that's it. ठीक है, तो हमने ये मान लिया उसके रॉ मटेरियल कुछ भी नहीं है, लेकिन उसके आउटपुट की वैल्यू कितनी दी उसने स्टूडेंट्स, 1000 रुपीज। ये हमें याद रखना है। स्टेज 2 में क्या हुआ, उसने इन ब्लॉक्स को बेचा, किसको, वो ल्यूम्बर कंपनी को। अब वो ल्यूम्बर कंपनी क्या करेगी, इरेगुलर एजेस को रिमूव करेगी, उसकी ट्रिमिंग करेगी, अलग अलग लेंथ शेप साइज के हिसाब से क्या करेगी, वुड को प्रिपेयर करेगी। अब उन्होंने कहा भाई हमने भी मेहनत करी है, हमारे आउटपुट की वैल्यू हमें कितनी चाहिए, 2000। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे एक बात हमें ध्यान देनी है कि इनका आउटपुट की वैल्यू 2000 है, लेकिन इन्होंने इस आउटपुट को बनाने के लिए मटेरियल कितने का परचेज किया था, मटेरियल परचेज किया था 1000 का, क्योंकि जो एक बंदे के लिए सेल्स है, दूसरे बंदे के लिए वो परचेजेस है। तो वुड कटर की जो सेल्स हो गई वो ल्यूम्बर कंपनी की क्या बन गई, वो ल्यूम्बर कंपनी की परचेजेस बन गई। ठीक है, स्टेज 3 का अंदर क्या है हमारे पास कि ये गया फर्नीचर कंपनी के पास। फर्नीचर कंपनी ने वुड्स अलग अलग शेप साइज के परचेज किए और उसने उसको किस में कन्वर्ट कर दिया, एक डाइनिंग टेबल के अंदर कन्वर्ट कर दिया। ठीक है, अब जब वो चीज डाइनिंग टेबल के अंदर कन्वर्ट हो गई है, ठीक है, तो उन्होंने कहा भाई हमारी मेहनत लगी, हमें अपने आउटपुट का 6000 रुपए चाहिए। अगेन स्टूडेंट्स इन्होंने 6000 चार्ज किया है, लेकिन इससे पहले इन्हें कितना मिला, इन्हें मिला 2000। क्यों, मटेरियल इन्होंने कितने का परचेज किया था, 2000 रुपए का। अब इसी चीज को हमें समझना है, ध्यान से देखते आगे देखते हैं स्टेजेस ऑफ प्रोडक्शन के अंदर क्या है हमारे पास। स्टूडेंट्स स्टेजेस ऑफ प्रोडक्शन, सबसे पहले क्या था हमारे पास, हमारे पास थे वुड ब्लॉक्स, राइट, और ये कैसे थे, ये थे रॉ जो कि वुड कटर ने काटे। अब स्टूडेंट्स वैल्यू ऑफ आउटपुट इस केस में कितना था, वुड कटर ने कितने चार्ज किए, उसने कहा मुझे अपने जो 10 ब्लॉक्स है उनके कितने चाहिए, 1000 चाहिए। लेकिन हमने ये माना था कि उसको एज सच कोई रॉ मटेरियल नहीं परचेज करना पड़ा, क्योंकि गवर्नमेंट ने कहा फॉरेस्ट में जा और जाके वुड काट ले, कोई इशू नहीं है। तो इससे कितना आ गया उसका रॉ मटेरियल का वैल्यू, 0। तो मतलब जो उसने वुड कलेक्ट किया उसमें उसका कितना कंट्रीब्यूशन है, मटेरियल तो कुछ लिया नहीं, तो सारा कंट्रीब्यूशन उसी का है, which means 1000। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेज में स्टूडेंट्स ये क्या किया गया था, ये बेच दिया गया था एक ल्यूम्बर कंपनी को। ल्यूम्बर कंपनी ने क्या किया, इसको प्रोसेस्ड वुड में कन्वर्ट किया, राइट। प्रोसेस वुड कैसे कन्वर्ट किया? प्रोसेस वुड क्या किया उन्होंने, उन्होंने इसको जितनी भी इरेगुलर एजेस थी उसको एलिमिनेट किया, ट्रिमिंग करी, तो अलग अलग डिफरेंट शेप्स में वो लेके आए, तो उन्होंने वुड को प्रोसेस किया। प्रोसेस करने के बाद उन्होंने कहा जी हमारे आउटपुट की वैल्यू 2000 रुपये रहेगी, मतलब जो हमने मेहनत वगैरह करी है तो उसको मिला के हम 2000 रुपये चाहते हैं, ठीक है। लेकिन स्टूडेंट्स इन्होंने तो जो मांगा वो मांगा, लेकिन इन्होंने ये बनाने के लिए, मतलब प्रोसेसिंग करने के लिए वुड कितने का परचेज किया था? अभी हमने बात करी जो एक की सेल होती है वो दूसरे की परचेज होती है, तो वुड कटर ने बेचा तो लिम्बर कंपनी ने खरीदा। कितने का खरीदा था स्टूडेंट्स? 1000 का खरीदा। तो इन्होंने 1000 का खरीदा और अपनी मेहनत से 2000 रुपए का उसको ऐड, मतलब 1000 रुपए और ऐड कर दिया, तो टोटल कितना बन गया? 2000। तो इन्होंने ऐड कितना किया एक्चुअली में? 1000, ठीक है। थर्ड स्टेज में ये वुड किस में कन्वर्ट हो गया? थर्ड स्टेज में स्टूडेंट्स ये वुड कन्वर्ट हो गया डाइनिंग टेबल में। अब डाइनिंग टेबल की जो वैल्यू रखी गई स्टूडेंट्स वो कितनी रखी गई थी? वो रखी गई थी 6000, ठीक है। लेकिन अगेन इस 6000 के डाइनिंग टेबल फर्नीचर को बनाने के लिए मटेरियल कितने का खरीदा गया? 2000, ठीक है, 2000 का खरीदा गया, ठीक है। तो इन्होंने कितना एडिशन किया? इन्होंने एडिशन किया 6000 माइनस में 2000 and that comes to 4000। So that is how value added method works. हमें करना क्या होता है, हमें ये देखना होता है कि हर एक जो प्रोडक्शन यूनिट है, प्रोडक्शन सेक्टर है, उन्होंने किसी चीज की प्रोडक्शन में कितना कितना कंट्रीब्यूशन दिया, उनके कॉन्ट्रीब्यूशंस को ही हम क्या करते हैं, एडिशन करते हैं and we get our GDP, और हमें क्या मिल जाता है अपना ग्रॉस वैल्यू एडेड, जिसका समेशन जीडीपी होता है। तो यहाँ पे देखते हैं कितना आया, ठीक है, 1000 प्लस 1000 2000, 2000 प्लस 4000 6000। स्टूडेंट्स एक चीज ध्यान देना, लास्ट में डाइनिंग टेबल की वैल्यू कितनी रखी गई थी? लास्ट में डाइनिंग टेबल की वैल्यू रखी गई थी 6000, ठीक है, और टोटल एडिशन भी कितने का हुआ है? 6000। तो इसीलिए हम ये कहते हैं, इस मेथड को पढ़ते वक्त इस बात को कहा जाता है कि या तो इधर you will consider the value of final product, या तो आप फाइनल प्रोडक्ट की वैल्यू को ले लो जो कि ये है, या तो आप हर फर्म के एडिशन को कैलकुलेट करो in order to avoid double counting. क्योंकि कई बार क्या होता है, जो स्टूडेंट्स होते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं और वो इंटरमीडिएट की वैल्यू को भी काउंट कर लेते हैं, मतलब रॉ मटेरियल की वैल्यू को भी काउंट कर लेते हैं। तो अगर मैं रॉ मटेरियल की वैल्यू को काउंट करूंगा स्टूडेंट्स तो वो डबल काउंटिंग हो जाएगी, isn't it? भाई अगर आप इस 1000 को देख रहे हो, सपोज आप इस 2000 को देख रहे हो, अब स्टूडेंट कहेगा सर ये 2000 प्लस 6000 तो 8000, फिर ये 1000, ये तो सर 10,000 की वैल्यू हो गई, इस हिसाब से 9000 की वैल्यू हो गई। नहीं, हमें ये नहीं देखना कि आपने रॉ मटेरियल कितने का लिया, रॉ मटेरियल लिया, फिनिश गुड बना दिया, उनके बीच आपने कितना एडिशन किया है, हमें उस चीज को फोकस करना होता है, क्योंकि रॉ मटेरियल को देखने पर डबल काउंटिंग हो जाएगी। तो डबल काउंटिंग स्टूडेंट्स अवॉइड कैसे कर सकते हैं हम? डबल काउंटिंग को अवॉइड करने के दो तरीके, या तो आप क्या ले सकते हो, या तो आप ले सकते हो ये चीज which is value addition by each production unit। एक प्रोडक्शन यूनिट ने कितना वैल्यू एडिशन किया, आप तो इसको ले सकते हो, नहीं तो आप स्टूडेंट सेकंड तरीका क्या यूज कर सकते हो, in order to avoid double counting, double counting को अवॉइड करने के लिए सेकंड तरीका हमारे पास क्या है, consider the value of final good. आप या तो फिर सीधा क्या कर सकते हैं, फाइनल गुड की वैल्यू को कंसिडर कर सकते हैं। So that is the idea. देखते हैं दोनों साइड से वर्क करता है। टोटल वैल्यू ऑफ आउटपुट की हम बात करें तो 2000 plus 2000 3000, 3000 plus 6000 students कितना होता है, that comes to 9000। ठीक है, और ये कितना आया हमारे पास स्टूडेंट टोटल रॉ मटेरियल की वैल्यू 3000। सो अगर मैं 9000 माइनस 3000 करूं तो again it is 6000। So that is the idea. तो दोनों में से हम कुछ भी कर सकते हैं। Most of the time students आपको फाइनल गुड की वैल्यू नहीं देगा, क्योंकि अगर वो दे देगा फाइनल गुड की वैल्यू तो आपका क्या काम रह गया, आपका तो कोई काम ही नहीं है। हमेशा हमें क्या करना होगा, हमेशा हमें ये फॉर्मूला यूज करके कि आउटपुट की वैल्यू में से मटीरियल की वैल्यू माइनस करके वैल्यू एडेड निकालना होगा। ठीक है, अब स्टूडेंट्स होता क्या है, एक होता है जीवीए, एक होता है जीडीपी। थोड़ा सा बेसिक डिफरेंस समझा देता हूँ। जीवीए जो होता है वो स्टेट के लेवल को, इंडस्ट्री के लेवल पे आउटपुट को कंपेयर करने के लिए किया जाता है। ठीक है, जैसे एक स्टेट से कितना वैल्यू एडिशन हुआ, ठीक है, दूसरे स्टेट से कितना वैल्यू एडिशन हुआ, जब हम सारे स्टेट्स के वैल्यू एडिशन को मिला देते हैं तो वो जीडीपी बना देता है। ठीक है, तो जीडीपी एक नेशनल पिक्चर शो करता है, जबकि जीवीए एक इंटर सेक्टरल कंपैरिजन के लिए यूज कर सकते हैं। जैसे मान लो अलग अलग इंडस्ट्री है, तो किसी इंडस्ट्री से, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जीवीए इतना आया, एजुकेशन इंडस्ट्री का जीवीए इतना आया, ठीक है, होटल इंडस्ट्री का जीवीए इतना आया, ठीक है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का जीवीए इतना आया। अब हमें हर एक सिंगल इंडस्ट्री का जीवीए पता चल जाएगा, तो उससे हमें फायदा क्या रहेगा, हम उसका कंपैरिजन कर सकते हैं कि किस सेक्टर से कितना जीवीए है। जिसका जीवीए ज्यादा होगा उसकी ग्रोथ के ऊपर फिर और ज्यादा ध्यान दिया जाएगा, जिसका जीवीए कम होगा उसको फिर एक अलग तरीके से देखा जाएगा, इजंट it. एक स्टूडेंट मेहनत करता है, कोई बहुत ज्यादा कर रहा है, कोई कम कर रहा है, तो जो ज्यादा मेहनत करता है, जो ज्यादा पढ़ने में जो अच्छा रहता है, जिसका दिमाग पढ़ाई में ज्यादा चल रहा होता है, तो उस केस में हम क्या कहते हैं, उस केस में भाई टीचर उसको अलग तरीके से और क्वेश्चन देता है कि भाई तू मल्टीपल क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर।
लेकिन जो स्टूडेंट थोड़ा सा वीक रहता है पढ़ाई में, उसका उतना मन नहीं लगता, तो उसको एक अलग तरीके से डील किया जाता है कि भाई तुम ये बेसिक क्वेश्चंस करो, इनको देखो, उसके बाद हम बाद में बात करेंगे। So same with the country, country comparison करने के लिए जीवीए निकालना जरूरी है ताकि हमें हर स्टेट का, हर एक सेक्टर का, हर एक इंडस्ट्री का जीवीए पता चले और उस फिर जीवीए को हम किस में कन्वर्ट कर सके, तब हम उस जीवीए को जीडीपी में कन्वर्ट कर सकते हैं। So summation of GVA at MP equals to students क्या बन जाता है, जीडीपी एट एमपी। सो ये हमारे पास क्या हो गया स्टूडेंट्स, ये हो गया हमारे पास एक बेसिक आइडिया। बेसिक आइडिया किसका, कि किस तरीके से हमारा वैल्यू एडेड मेथड वर्क करता है। ठीक है, let's move on to the formula. अब बात करते हैं फॉर्मूला की कि एग्जैक्ट फॉर्मूला जो है वो क्या है और हमें एग्जाम में क्वेश्चन किस पैटर्न पे आएंगे सॉल्व करने के लिए।